आप नई भूमि खरीदने जा रहे हैं और आप ज्ञात करना चाहते हैं कि ये भूमि मेरे रहने योग्य है कि नहीं है, तो उसका परीक्षण एक प्रकार से करिए। जिस भूमि के अंदर बीचों बीच जाइए और एक हाथ लंबा, जिसे 24 अंगुल का प्रमाण कहा गया है, या कोहनी से लेकर के अनामिका तक गड्ढा खोदिए। गड्ढा खोदने के बाद में उतना ही चौड़ा और उतना ही गहरा खड्डा खोदिए और खोदने के बाद में उसमें पुनः मिट्टी डालिए। जब आप पुनः मिट्टी डालें और मिट्टी अगर उस वो गड्ढा भरने के बाद अगर मिट्टी शेष बचे, मिट्टी शेष बचे तो वह भूमि उत्तम है, वह रहने योग्य भूमि है। उसमें रहने वाला व्यक्ति सदैव धन वृद्धि और सुख संपत्ति को प्राप्त करेगा। लेकिन अगर वह पूरी पूरी मिट्टी आती है तो वह मध्यम वर्गीय भूमि है, और अगर वो पूरी मिट्टी उसके अंदर समाहित भी हो जाए और फिर भी वह खड्डा बचे बचा रहे तो इसका मतलब समझिएगा कि वह भूमि हमारे लिए धन, पुत्र और सुख का नाश करने वाली है। तो ऐसी भूमि का कभी भी चयन ना करें।